तो दोस्तो आज की वीडियो का टोपिक रहने वाल है अगर आपने FinancialIA 2020-21 के दोरान अपने कस्टमर को कोई Taxable Goods sales किया हो या फिर कोई Taxable Service आपने सप्लाई करी हो अगर उस Taxable Goods के अगंश्ट में या फिर Taxable Supply के अगंश्ट में कोई Interest बनता है उस कस्टमर पर तो आप उस कस् इंट्रेस्ट के साथ-साथ GST किस परकार कस्टमर से हम चार्ज करेंगे और उसका इन्वोईस हम टेली प्रायम सौफट वेवर में से किस परकार जनेरेट करेंगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो हम practically इस बात पर discuss करेंगे भी हम हम हमारे customer पर किस परकार के interest पर हम GST चार्ज करेंगे और किस परकार के interest हम जो GST customer से collect नहीं करेंगे तो दोस्तो आज की वीडियो जो एक नए अकाउंटेंट के लिए बहुती ज़्यादा important है इसलिए आप वीडियो को end तक complete जुरूर देखना वीडियो आपको knowledgeable लगे अच्छी लगे तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों में share भी जरूर कर देना वीडियो कैसी लगी आप हमें comment करके भी जरूर बताना तो दोस्तों अगर आपने मारे चैनल पर पहले बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ओन कर लेना क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके के practical और knowledgeable वीडियो अपलोड करते रहते हैं तो नमस्कार दोस्तों मैं हूं मौनसुतार और समार्ट काउंटिंग आरसनार की यूटूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो दोस्तों सुरू करते हैं आज का ये वीडियो तो दोस्तों सबसे पहले हमें इस बात का पता होना चीए अगर हमने हमारे कस्टमर को जो taxable goods जो issue किये में है उसका जो tax invoice हमने issue किया हुए अगर taxable समान के against में अगर party ने हमें को जो payment time पर नहीं करी है फिर उसका अगर कोई interest बनता है तो हमें उस interest पर customer से GST tax है जो charge करना है अगर आपने कोई tax free का goods sale किया हुए या फिर आपने कोई loan की against में आप उनसे जो interest receive कर रहे हो तो आपको उस interest पर जो GST tax काटने की liability आप पर नहीं बनती है आप पर केवल taxable goods आपने supply किया है या जो taxable service आपने दिया है उसकी payment आपके पास time पर नहीं आई है अगर आपके उसके उपर कोई interest बनता है आपके interest दारा के according तो आप उनसे जो SGST जो tax है आप उस interest के voucher पे लगाओगे दोस्तों हमने एक हमारे पास customer है उसकी entry हमने यहां पर करके रखी विया sale invoice में तो सबसे पहले हम वह invoice हम देख देखेंगे इसलिए हम display more reports पर जाएंगे और डे बुक पर जाएंगे एप 2 के साथ हम पूरा data open कर लेंगे तो दोस्तों आप देखेंगे हमारे पास एक customer है रमेस कुमार इसको हमने चार जो sale invoice issue किये हैं और यह जो चारों के चार invoice है सबी taxable जो goods से हमने इनको सेल किया हुए तो इस पे आप SJT और CJT tax हमने चार्ज किया हुए और सब भी आप देखेंगे और CJT tax और CJT tax है चार्ज किया हुए और इन जितना भी हमने इनको good sale किया उसके एगेंस्ट में केवल 5000 की ही receipt हुई है तो दोस्तों सबसे पहले हम इनका ब्याज की calculation देखते हैं कि कितना interest इस customer से लेना बनता है 31 March 2021 तक का तो दोस्तों interest देखने के लिए हम सबसे पहले gateway टेली पर आएंगे डिस्प्ले more reports पर जाएंगे और उसके बाद स्टेटमेंट और अकाउंट पर जाएंगे और उसके बाद में आप यहां पर देख रहे हुए option आपके पास आएग है तो उनके list of pleasure में उनका नाम है जो यहां पर automate ही आजाएगा अब एक customer है उनका हमने interest है जो activate कर रख है इसलिए नाम उसका यहां पर आ चुका है हम रहे में इसको पर interface करेंगे और अभी तक जो interest शोर है वो केवल 1 April 2020 से लेके 31 December 2020 तक ही शोर है और हम चाहिए भी 1 April 2020 से लेक करेंगे तो दोस्तों यहां पर आप देख रहे हो जो total interest इस customer से जो हमने लेना वो 26,211 रुपए और 63 पैसा interest बनता है 31 March 2021 तक अगर इसकी entry हम round figure में भी करें अगर यान की 26,200 रुपए पूरा interest अगर हम लेते हैं तो इसकी इंट्रियम किस तरी केसिस का invoice हम generate करेंगे 26,200 के interest amount के साथ में हैं तो दोस्तों अगर आप देख रहे हो सबसे पहले हम एक बार हमारे जिस्टी का treatment देख लेते हैं जिस्टीर वन हम देख लेते हैं हमारा जो customer है यह regular scheme में registered है display more reports पर हम जाएंगे जिस्टी रिपोर्ट देखने के लिए और जिस्टीर वन को हम देखेंगे तो आप देख रहे हो यह जो चारों को चारों invoice है यहां पर इस B2B के अंदर शो हो रहे हैं और हम इसको interface करेंगे तो और सारे के सारे invoice अगर आप देख रहे हो यहां पर voucher wise मे तो चारों को चारों invoice आपको रमेश कुमार के ही शो होएंगे तो अगर हम पांचवां invoice जो कि हमारा interest का बनेगा वो भी अब GSTR1 के इस B2B के कोलम में शो होना जरूरी है क्योंकि हमने जो GST collect किया है सामने वाली party से उसका input भी मिलेगा तो इसकी entry करने के लिए हम voucher पे जा आजाएंगे तो यहां पर हमें mode इसका जो चेंज करना पड़ेगा name of item की जिए हमें control हम H करेंगे तो उसके बाद हम इसको करेंगे accounting invoice में तो जैसे हम accounting invoice में करेंगे तो यहां पर name of item की जिए वर्टिकुलर शो होना शुरू हो जाएगा तो दोस्तों इसकी entry हम करेंगे 31 March को क्योंकि interest है जो हमने 30 March को receive कर रहे हैं तो उसके पार्टिक account में हम करेंगे आपर रमेश कुमार अब यहां पर हमें एक laser create करना पड़ेगा interest के नाम से एल्ट सी से हम laser create करेंगे और अब जो laser हमें बढ़ना वो interest received from customer और taxable ताकि हमें पता चलता रहे हैं इस जो interest हमने receive किया है इस पर हमने आपने कोई taxable interest receive किया वो तो आप यह जो aggregate cell की जो turnover रहता है उसके में include होएगा तो आप यहां पर इसके रखेंगे direct income में और उसके बाद में इस पर GST applicable रखते हुए इसका हम यहां पर GST को detail L trim करेंगे, अब उसके बाद में इसका आइसके description एह इसपे हम जुखेंगे interest , इंट्रस्ट रिसीव डम लखेंगे आपर उसके बाद में जो इंट्रस्ट का एचेसन कोड हो हम यहाँ पर टाइप कर देंगे और उसके नेचर ओप ट्रांजेक्शन में अब यहाँ पर हम यहाँ पर टाइप करेंगे सेल टैक्सेवल और उसके बाद में जो इंट्रस्ट की जो GST collects करेंगे जो rate अब फाइव फरसेंट की है तो हम यहाँ पर IGST में 5% रखेंगे और टायप ओप सप्लाई को good रखते हुए हम इसको accept करेंगे अब यहां पर हमें amount type करनी पड़ेगी 26,200 जितने रुपए का भी आप interest receive करना चाहते हो अगर आप पूरी amount का करोगे तो 26,200 त्यातर रुपए आपको पूरा यहां पर लिखना पड़ेगा जितने भी amount आपके साथ उनके जो भी commitment है उसके साथ से आप amount पे interest चारप क 10 रुपए का बनेगा और इस voucher को हम करेंगे यहां पर save और इसको यहां से रखेंगे one account में और इसको करेंगे save तो दोस्तों अब देख रहे हैं अब जब एक बारम GSTR1 को हम देखेंगे वापिस अभी जो पांच नमबर जो invoice था वह मारा GSTR1 के B2B के कोलम में include हुआ है य only जो sell के invoice थे इस पर हम इंटरप्रेस करेंगे इसको हम voucher वाई जाकर हम देखेंगे तो total 5 के 5 invoice है जो आपको रमेज कुमार के ही दिखेंगे अगर इसकी detail हम HSN summary में हम देखेंगे तो HSN summary में भी आप देखेंगे हो जो हमने interest पर जो लिया था इसका आगया others में यह जो अभी 26,200 रुपे की जो taxable value थी और इस पर भी CGST और SGST हमने चार्ज किया हुए है तो यह भी HSN summary के अंदर include होएगा अब इसका जो हमें invoice issue करके देना है तो किस परकार हमें वो इसका GST का तो हम LTP के साथ देखेंगे और preview पर हम जाएंगे तो आप देखेंगे तो इस तरीके का जो invoice है customer को issue हो जाएगा तो दोस्तों यह invoice आपको only taxable goods के अगेंस्ट में यह पर taxable जो service आपने provide कराई है उसी के अगेंस्ट में ही आपको CGST और SGST correct करना है otherwise अगर आपने कोई जो taxable supply के गेंस्ट में नहीं है केवल आपने कोई as a loan के गेंस्ट में आपने जो payment पहले दे रहा है या कोई tax free आपने समान दे रहा है उसके गेंस्ट में अगर आपने कोई interest receive किया है तो आप as a simple journal entry उसकी कर सकते हो उसके गेंस्ट में आपको इसमें sell invoice में जाके interest बनाने की नहीं है तो दोस्तो वीडियो अगर आपको knowledge बे लगी हो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक जुरूर कर देना और अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज अभी कर लेना क्योंकि हम आपके लिए इसी तरीके के वीडियो लाते रहते हैं तो दोस्तो मिलत हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टोपी के साथ